तो ये छोले भटूरे के छोलों का जो एक्चुअल सीक्रेट होता है ना, वो मेरे पास है। यानी कि मैं आज आपको बताऊंगी वो सीक्रेट जिससे ये छोले भटूरे वाले छोले एकदम यम्मी बनते हैं, एकदम वैसे ही बनेंगे जैसे मार्केट में मिलते हैं। और हाँ, उसका मसाला किस तरीके से तैयार करना है ये भी मैं आपको एकदम शॉर्टकट वे में आपको बताऊंगी। तो यहाँ पे मैंने बनाया है छोले भटूरे। तो उसके छोले देखिए एकदम ज़बरदस्त से हैं, बहुत ज़्यादा झंझट भी नहीं करनी, बहुत ज़्यादा मेहनत भी नहीं करनी, और भटूरे में भी बिल्कुल भी मेहनत नहीं करेंगे, लेकिन भटूरे इतने ज़बरदस्त बनेंगे कि आप उंगलियाँ चाट जाएंगे। तो इसके लिए मैंने छोले ले लिए हैं। ये दो कप छोले मैंने रात भर के लिए भिगो के रख दिए थे, या फिर आप आठ घंटे के लिए इसको भिगो दें। ये कुछ इस तरीके से फूल जाएंगे। अब इन छोलों को हम आगे की प्रोसेस के लिए ले चलते हैं। तो यहाँ पे मैंने कुकर ले लिया है और कुकर में मैं ये छोले इसमें डाल देती हूँ। तो ये पानी भी इसके साथ ही हम इसमें ऐड करेंगे, क्योंकि जो छोले का ये जो पानी होता है ना, ये बहुत ज़्यादा न्यूट्रिएंट वाला होता है, मतलब बहुत ज़्यादा विटामिन्स होते हैं इसमें। साथ ही मैं यहाँ पे सात पत्ते ले रही हूँ तेज़ पत्ता के, अच्छे बड़े-बड़े पत्ते आप इसमें डाल दें। साथ ही मैं यहाँ पे डालती हूँ मैं ये आधी छोटी चम्मच मैंने ले लिया था काली मिर्ची, एक छोटा सा टुकड़ा है दालचीनी का और चार है लौंगें। और इसके साथ साथ यहाँ पे मेरे पास चाय पत्ती है, ये एक बड़ा चम्मच, और ये है इलायची वाली चाय, और इसको मैंने इस तरीके से पोटली में डाल दिया है और इसको मैं विसल लगा लेती हूँ। करीबन छः विसल इसमें लग गई थी दोस्तों, तब जाके ये छोले अच्छे से पक गए थे। अब हम लेते हैं मैदा। यहाँ पे मैंने तीन कप मैदा ले ली है और साथ में यहाँ पे एक बड़ा चम्मच सूजी डाल देते हैं। सूजी से जो भटूरा है वो बैठेगा नहीं, फूला फूला रहेगा। और आधा छोटा चम्मच हम यहाँ पे Baking Soda डाल देते हैं। साथ ही में यहाँ पे दो चम्मच Oil डाल देते हैं। और इसके साथ साथ मैं यहाँ पे Butter Milk यूज़ कर रही हूँ एक तिहाई कप। वैसे तो आप दही यूज़ कर सकते हो, लेकिन जब आप Butter Milk करोगे ना तो इसके रिज़ल्ट बहुत अच्छे आएंगे। मैंने Butter Milk से बनाया ना तो इसका रिज़ल्ट बहुत ही ज़्यादा अच्छा था। और जो सोडा होता है वो एक्टिवेट हो जाता है एकदम से, तो जो छोले के भटूरे होते हैं ना, भटूरे एक्चुअली होते हैं वैसे बनते हैं एकदम ना, बिल्कुल वैसे ही टेक्सचर आता है, ब्रेडी वाला टेक्सचर। और अब मैं यहाँ पे इस तरीके से पानी ऐड कर रही हूँ ताकि ये आटा गूंद जाए। और हाँ, ये जो पानी है ये एकदम ना गर्म है, तो गर्म पानी से आप इसका आटा लगाएं। तो ये देखिए मैंने आटा इस तरीके से लगा दिया है। और अब मैं इसको बहुत अच्छे से और मतलब बहुत अच्छे से इसको मारना है दोस्तों। तो बिल्कुल अच्छे से आप इस तरीके से दबा दबा के इसमें मांडिए। अगर प्लेटफॉर्म आपका थोड़ा बड़ा है तो आप प्लेटफॉर्म पे रख के इसको मांड सकते हैं, लेकिन मैं इसी बर्तन में ही इसी तरीके से मांडती हूँ। अब मैं यहाँ पे थोड़ा सा Oil ले लेती हूँ इस तरीके से और इसको अब मैं मारना शुरू करती हूँ। इस आटे को हमें और ज़्यादा सॉफ्ट बनाना है और बिल्कुल स्मूथ बनाना है।
तो यही इसकी एक ट्रिक होती है कि आटे को आप इतना ज़्यादा मांडिए कि आटा ना एकदम से स्मूथ हो जाए। तो ये देखिए मैं बिल्कुल अच्छे से कर रही हूँ, अच्छे से मांड रही हूँ। इस तरीके से ही आपको मांडना होगा। अभी मैं मांड रही हूँ तो हाथ में थोड़ा सा मैदा चिपक रहा है, लेकिन धीरे धीरे जब मैं इसको मांडूंगी तो मैदा चिपकना बंद हो जाएगा। तो ये देखिए मैंने इसको इतना मांडा, ये इतना सॉफ्ट सा हो गया है। ये देखिए अब नहीं चिपक रहा है, जो पहले चिपक रही थी मैदा वो अब नहीं चिपक रही है। तो बस मैं इसको अच्छे से इस तरीके से मांड लेती हूँ। तो इस पूरे प्रोसेस में लगभग पाँच से सात मिनट लग गया इस आटे को मांडने में। और अब मैं इसको ऊपर से थोड़ा सा Oil लगा के, ये देखिए थोड़ा Oil लगा दिया, थोड़ा सा दबा देते हैं और इसको हम रख देते हैं ढक्कन लगा के, तब तक हम छोले की तैयारी कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने एक बड़ा चम्मच ये ले लिया है जीरा और इसको हम ना भूनेंगे, लेकिन इतना भूनेंगे कि मतलब वो जले ना, जो काला पड़ जाता है ना जीरा तो बिल्कुल मज़ा नहीं आता है। तो यहाँ पे हम इसे ड्राई रोस्ट करेंगे लगभग एक मिनट के लिए। उसके बाद मैं इस जीरे को निकाल लूँगी। ये देखिए बिल्कुल काला नहीं किया मैंने, हल्का हल्का ब्राउन रहने दिया है। और इसको मैं निकाल लेती हूँ इस तरीके से ओखली में और इसको हम पीस लेंगे। अब मैं यहाँ पर डाल रही हूँ एक बड़ा चम्मच गरम मसाला और इसको भी हम भूनेंगे। तो ये गरम मसाला वैसे मार्केट वाला है, इसको हमें भूनना है, मतलब ड्राई रोस्ट करेंगे एक मिनट के लिए। और इस बात का ज़रूर ध्यान रखेंगे कि ये जले ना। तो ये एक ट्रिक है, इससे क्या होगा ना, बिल्कुल अच्छी सी खुशबू आएगी। आप खुद देखेंगे जब मसाला इस तरीके से भूनेंगे तो बहुत अच्छी सी खुशबू आ जाएगी। तो ये देखिए मैंने इसे कटोरी में ले लिया है। अब हम आगे की प्रोसेस करते हैं। तो इसी कटोरी में अब मैं डाल देती हूँ एक बड़ा चम्मच भर के धनिए का पाउडर, आधी छोटी चम्मच हल्दी और आधी छोटी चम्मच लाल मिर्ची का पाउडर। तो यहाँ पे मैंने आधी छोटी चम्मच लाल मिर्ची का पाउडर भी इसमें ऐड कर दिया है। अब हम यहाँ पे डालते हैं पानी। एक चौथाई कप लगभग मैंने इसमें पानी डाल दिया है ताकि ये मसाले अच्छे से भीग जाएं। और अब हम इसको चला लेते हैं। तो ये लीजिए सारे मसाले मैंने अच्छे से चला लिए इसके अंदर और एक स्लरी जैसा बन गया है ये। ये देखिए एक अच्छी सी स्लरी बन गई है। अब आप इसको साइड कर दें, तब तक हम आगे की तैयारी करते हैं। उसी पैन में मैंने यहाँ पे दो बड़े चम्मच Oil ले लिया, गरम कर लेते हैं इसको। साथ ही में यहाँ पे मैं प्याज डालूंगी। एक कप भर के ये चॉप्ड प्याज है या फिर एक बड़ी प्याज आप चॉप कर लें और इसमें ऐड कर दें। अब हम प्याज को भूनेंगे, लेकिन हमें इतना भूनना है कि बहुत ज़्यादा ब्राउन ना हो। तो ये लीजिए प्याज अच्छे से भुन गई और ये काफ़ी क्वांटिटी कम भी लग रही होगी। तो ये अच्छे से प्याज भुन गई है।
अब मैं यहाँ पे डालूँगी Kasuri methi. तो एक छोटा चम्मच आप इस यहाँ पे Kasuri methi का ऐड कर दें इसके अंदर, इससे फ्लेवर बहुत ज़्यादा अच्छा आता है। यहाँ पे आप एक चम्मच भर के चॉप्ड Ginger भी डाल सकते हैं और इस तरीके से इसको मिला लें। यहाँ पे दो हरी मिर्ची मैंने बीच से कटी हुई इसमें ऐड कर दी हैं और साथ में एक बड़ा टमाटर मैंने स्लाइस किया हुआ इसमें डाल दिया है। चाहे तो आप इसमें प्योरी भी डाल सकते हैं, लेकिन मैंने इसको बिल्कुल इसी तरीके से बनाया है, मतलब बिल्कुल काट काट के ही डाला है। साथ में यहाँ पे नमक डाल देते हैं स्वाद अनुसार, ताकि जो हमारे मसाले हैं वो जल्दी से पक जाएं। तो ये देखिए मसाला जब तक पक रहा है, यहाँ पे मैं एक चम्मच डाल देती हूँ कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। इससे कलर भी अच्छा आएगा और जो मिर्च होती है ना वो थोड़ी बैलेंस हो जाता है मिर्च का स्वाद, इसलिए कश्मीरी मिर्च पाउडर बहुत अच्छी होती है। अब मैं यहाँ पे ये जो हमने स्लरी बनाई थी मसालों की वो इसमें ऐड कर देती हूँ। तो बहुत ज़्यादा एक्स्ट्रा मसाले नहीं डालेंगे, जो हमने अभी तक बनाया है बस वही डालेंगे। तो यहाँ पे मैं Bhuna Jeera पाउडर भी डाल देती हूँ एक चम्मच भर के, जितना भी बना था वो सारा। और इस तरीके से इसको आप मिक्स कर लें। हमें बेसिकली यहाँ पे इसको अच्छे से पकाना है ताकि ये जो मसाला है वो पक जाए। अब आप देखें Choley, जो Choley उबल गए हैं वो मैं इसमें डाल देती हूँ। और हाँ, Choley कुछ इस तरीके से उबले हैं कि बहुत जल्दी मैश हो रहे हैं, लेकिन फिर भी ये थोड़ा थोड़ा सा खड़ा खड़ा सा है। तो यहाँ पे कुछ छोलों को आपको मैश करना है और यहाँ पे बाकी Choley मैं इसमें ऐड कर देती हूँ। Choley थोड़े से मैश मैंने इसलिए करे हैं ताकि जो उसकी ग्रेवी है अच्छी सी गाढ़ी हो जाए। और हाँ, छोलों का पानी मैंने नहीं फेंका है, मैंने सारा पानी ही यूज़ किया है और इसी पानी में मैं अब बाकी के Choley पकाऊंगी। तो ये देखिए बहुत अच्छे से मैंने इसको चला लिया है, बहुत अच्छे से। अब आपके ऊपर डिपेंड है, आप इसे मतलब तरी आपको कितनी चाहिए है, बिल्कुल सुखानी है या क्या करनी है। तो मैंने इतना तरी रोक दिया था। अब हम आगे की तैयारी करते हैं। ये हमारा भटूरे का आटा तैयार हो गया, लगभग 20 मिनट हो गया है और ये भटूरे का आटा तैयार हो चुका है बिल्कुल। आप दोबारा इसको मांड लें और इसके बाद इसको आप पेड़ों के मतलब पोर्शन में डिवाइड कर लें। तो ये लीजिए, मैंने पेड़े के पोर्शन में इसको डिवाइड कर लिया है। लगभग इसमें 8 से 10 भटूरे मतलब अच्छी बड़ी क्वांटिटी वाले बन मिल जाते हैं। और इसको मैं अच्छे से इस तरीके से फोल्ड कर लेती हूँ। बस पेड़ों का आपको ध्यान रखना है कि कहीं से फोल्ड या कट वाला ना हो, एकदम स्मूथ हो जाए तब आप इसको बेलें। थोड़ा सा Oil लगा लेते हैं और इसको मैं इस तरीके से बेल देती हूँ। तो ये लीजिए, मैंने भटूरे का बेल दिया है आटा। अब हम चलते हैं कढ़ाई की तरफ। तो कढ़ाई में बिल्कुल तेल इस तरीके से गर्म होना चाहिए कि आप जैसी डालें वैसी ऊपर, है ना, बिल्कुल तेज़ गर्म। और इसमें मैं इसको ऐड कर देती हूँ और अब हम इसको सेकेंगे। तो जैसे हम पूरी तलते हैं बिल्कुल उसी प्रोसेस से आपको सेकना है। और ये भटूरा देखिए धीरे धीरे ना फूलने लग गया है।
तो ये बिल्कुल ऐसे ही हर बार भटूरे बनेंगे, एकदम फूले फूले से। अगर आप इस तरीके से प्रोसेस करेंगे भटूरे का आटा और भटूरे का तेल भी। तो ये लीजिए, हमारा एक भटूरा तो बिल्कुल रेडी भी हो गया है। तो दोनों तरफ से मैंने इसको सेक लिया है और अब मैं इसको निकाल लेती हूँ। ये लीजिए, है ना, ज़बरदस्त बढ़िया सा फूला फूला भटूरा हमारा रेडी हो गया है। ये Choley देखिए एकदम ज़बरदस्त से बन गए, मतलब जितना पानी मैंने रोका था ना, देखिए पानी सब सूख गया है। और इसके साथ साथ प्याज का सलाद हो तो बहुत ही मज़ा आ जाता है। ऊपर से आप इस तरीके से अदरक के जूलियंस भी डाल सकते हैं और एक हरी मिर्च और डाल देते हैं हम यहाँ पे। और ये रहे हमारे प्यारे से भटूरे भी। और भटूरे को टेस्ट करते हैं, ये देखिए एकदम नरम सॉफ्ट बिल्कुल। और ये छोलों के साथ ना इतना मज़ा आ जाता है इन भटूरों में। तो ये रेसिपी आपको कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बनाइए, बताइए। और हाँ, इसको घर में ट्राई ज़रूर कीजिएगा।